क्लास सेकेंड आज हम लोग पढ़ेंगे एक्ससाइज 1.2 कंपेरिंग एंड अरेंजिंग टू कंपेर टू डिजिट नंबर्स टू डिजिट नंबर्स को हमें कंपेर करना है क्या करते हैं इसके लिए फर्स्ट कंपेर दर डिजिट इन दर तेंस प्लेस सबसे पहले हम जो टेंस प्लेस पे डिजिट है उसको कंपेर करते हैं टेंस प्लेस वाला डिजिट कौन सा हुआ लेफ्ट डिजिट जो हमारा लेफ्ट हुआ वो टेंस प्लेस पे रहता है अगर हमें दो नंबर्स को कंपेर करना है अगर हमारा 10th place वाले जो भी digits हैं अगर वो equal रहेंगे then compare the digits in the ones place तब हम क्या करते हैं हम compare करते हैं ones place के digits को the number having greater value on its ones place will be greater than the other अब जिस भी नमबर में हमारे ones place वाल जो नमबर है वो अगर greater रहेगा ones place पे जो भी digit है अगर वो बड़ा होगा तो वो number हमारा बड़ा कहलाएगा अब जैसे यहाँ पर first का example दिया है 45 है और दूसर नमबर दिया है 25 तो यह 5 ones place पे है और 4 tenth place पे है 25 में 5 ones place पे है और 2 tenth place पे है अब हम देख लेता है first में क्या बोला था कि हमें 10th place वाले जो भी digit है इसको compare करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं 4 है यहाँ 2 है तो कौन सो बड़ा हुआ है 4 जो है वो 2 से बड़ा होगा तो हमारा कौन सो नमबर बड़ा कहलाएगा 45 is greater than 25 ठीक है तो यह greater का sign हम यहाँ लगा देंगे उसके बाद है second वाला जो था जिसमें कि अगर 10th place पे हमारे नमबर सेम है तो यहाँ पे 3 है यहाँ पे 3 है तो हम क्या करते हैं compare करेंगे जो ones place पे जो भी digit है इसको हम देखेंगे कौन सा नमबर बड़ा है यहाँ 5 है और यहाँ पे 8 है तो जो बड़ा नमबर रहेगा once place पे वह हमारा नमबर बड़ा कहलाएगा तो 38 is greater than 35 ठीक है तब यहाँ पे हो जाएगा हमारा 38 is greater than 35 अब हम यहाँ देख लेते हैं exercise 1.2 है greater, smaller और equal sign हमें यहाँ पे यूज करना है 35 है यहाँ 72 है तो कौन सा नमबर बड़ा है 72 उसके बाद है 45 and 14 तो जो नमबर greater होगा उसके सामने हम यह symbol लगा देंगे जो नमबर बड़ा रहता है उसके तरफ यह मूँ खुलता है इसका ठीक है यहाँ पर 20 है यहाँ भी 20 है तो क्या करेंगे? equal sign लगेगा इसी तरीके से बागी के questions आप लोग को solve करें